वेलकम गाइस ITL पर वीडियो में आपके सामने MI5A का आप RAM और Memory Storage कैसे चेक करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ बहुत इजी है आपको इसकी सेटिंग में जाना पड़ेगा यहां से आप इसकी सेटिंग में जाओगे यहां से आप सेटिंग में जाओए अबाउट के अंदर अबाउट में अंदर यहां पर आपको देखो 2GV RAM और इसके नीचे यहां पर 16GV इंटर्नल आपका शो हो रहा है आपको इसका Wi-Fi Mac अड्रेस और SIM अड्रेस जो भी है IP अड्रेस सब आपको यहां पर शो हो जाएगा इसका IP अड्रेस और Wi-Fi Mac अड्रेस, Bluetooth, Serial नमबर यहां पर आपको सारा शो हो जाएगा IMI नमबर यहां आपको मिल जाएगा इस पर क्लिक करेंगे एरोपे तो यह IMI नमबर यहां पर आपको शो हो जाएगा ठीके दोस्तों तो और एक बात और बता दू यह जो IMI के फोन जो IMI के लोगों पर जाके हैंग आउट हो जाते हैं और प्रोब्लम देते हैं तो आप इसका ध्यान रखिएगा कि आप IMI को फुल अपडेट जरू करें यह मैंने अभी अपडेट किया IMI का चेक आउट तो IMI के फोन अगर आप अपडेट नहीं करोगे तो वो आपका हैंग हो जाएगा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा इस चेक आउट को आप हर बार चेक करते रहें अभी इसमें कोई अपडेट नहीं आया है तो प्लीज इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि IMI के फोन में आप जरूर अपडेट चेक करें ठीके वीवर्स अगर अपडेट नहीं करा तो आपको फिर उसमें आपको पैसे खर्च करने पड़ेंगे सोफ़वेर डलवा के फिर आप उसमें फिर उसे सोफ़वेर डलवाने के बाद फिर वो अपडेट का उप्शन आता है जिससे कि आपको टाइम और पैसा दोनों बेकार जाता है तो प्लीज पहले ही आप अपने फोन को IMI को अपडेट कर लें थैंक्स पर वोचिंग वीवर्स और अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे प्लीज आई टी अलपर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वोचिंग